हेलो बच्चों, भाई जैसा कि आ, बच्चे कह रहे थे कि मैम Magnification में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप प्लीज़ Magnification, स्पेसिफिकली Magnification के ऊपर एक वीडियो लेकर आओ। तो आप एक ही डिमांड पर मैं आज आपको सिखाऊँगी Magnification क्या होता है, इसका फॉर्मूला कैसे हम ड्राइव करेंगे और इसके एक Magnification की वैल्यू से हम इमेज के बारे में क्या-क्या पता लगा सकते हैं। I hope कि आप सब सही होंगे। ठीक है, तो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं भाई आवर्धन यानी कि Magnification क्या होता है। ठीक है भाई, देखो अगर हम Magnification की बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं, इसको रिप्रेजेंट कर, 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 करते हैं हम एम से। ठीक है, इसका सिंबल क्या होता है, एम होता है। ठीक है, ऊपर क्या आता है, हाइट ऑफ इमेज, और नीचे क्या आता है आपका हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। ये रेशो है, ये हमें क्या बताता है, ये हमें बताता है कि जो आपकी इमेज बन के आई है, जो भी, जो भी आपका प्रतिबिंब बन के आया है, जो भी इमेज बन के आई है, वो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में कितनी ज्यादा लार्ज, लार्ज है और कितनी ज्यादा स्मॉल है, उसका कंपैरिजन है। इमेज का कंपैरिजन है किसके साथ, ऑब्जेक्ट के साइज के साथ। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो भाई Magnification क्या बताता है कि इमेज, इमेज आपका, इमेज जो है आप, जो प्रतिबिंब है वो ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट से कितना बड़ा और कितना छोटा है। ठीक है भाई, ये बात आपको क्लियर है, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक है, चलो अब आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जब भी हम Magnification लिखते हैं तो हम इसको विद साइन लिखते हैं, इसको विद हम साइन लिखेंगे। मतलब मैम let's say कि ये आपका कनकेव मिरर है, ठीक है, ये आपकी मुख्य अक्ष हो गई, यानी कि ये आपके प्रिंसिपल एक्सिस हो गई। अगर आपका, आपकी जो ऑब्जेक्ट की हाइट है, अगर आप प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर की तरफ ऑब्जेक्ट को मेजर कर रहे हैं तो वो आपका क्या आएगा, वो पॉजिटिव। और अगर नीचे की तरफ मेजर कर रहे हैं, आपकी इमेज वगैरह जो भी बन के आई है, जो भी आप मेजरमेंट कर रहे हैं, अगर आपके प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है तो वह पॉजिटिव रहेगी, अगर नीचे है तो वह नेगेटिव रहेगी। इन बातों का आपको ख्याल रखना है Magnification की वैल्यू कैलकुलेट करते हुए। चलो इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब आपको एक बात और पता होनी चाहिए कि Magnification height of image upon में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट तो होता है, लेकिन साथ में इसका एक, एक और फॉर्मूला होता है जो कि होता है माइनस we by you.
क्लियर हो गया। अब हमने इसी को देखना है कि ये हमारा कैसे आया। फॉर let's say ये आपका क्या हो गया, ये आपका कनकेव मिरर, अवतल दर्पण, और ये आपकी मुख्य अक्ष यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस हो गई। ठीक है बच्चा, <coughs> हमने क्या लिया, लेट सपोज यहाँ पर, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ये आपके ऑब्जेक्ट की हाइट हो गई। ठीक है, इस ऑब्जेक्ट से यहाँ पे हमने प्रिंसिपल एक्सिस के क्या की पैरेलल रे भेजी, तो ये आपकी कहाँ से पास करेगी, ऑब्वियसली ये आपकी फोकस से पास करेगी। ठीक है, क्लियर हो गई। चलो, एक रे हमने क्या किया, एक रे को हमने पोल पे डाला, एक रे को हमने क्या किया, एक रे को हमने पोल पर डाला, तो जब इसकी हमें रिफ्लेक्टिव रे मिली तो हमें कुछ इस तरीके से मिली, मतलब यहाँ, यहाँ पे कुछ इमेज बनेगी। ये हल्का सा इसको सही कर लेते हैं हम लोग, इसकी इमेज कुछ आपकी यहाँ, यहाँ कुछ बन के आएगी। ठीक है भाई, हम ये एज्यूम कर रहे हैं, मैं आपको एक रफ फिगर बना के दिखा रही हूँ। ये आपकी क्या निकल कर आई, height of image. Let suppose ये ए था, ये बी था, तो यहाँ पे ये क्या हो गया, ये ए डैश हो गया और ये यहाँ पर आपका बी डैश आ गया। ठीक है भाई, चलो ये आपका क्या था, यहाँ पे जहाँ पे ये लाइन आपकी आई थी ये आपका पोल था। ठीक है, यानी कि ध्रुव जिसे आप हिंदी में कहते हैं। अब अगर मैं इस वाले ट्रायंगल को कंसीडर करूं, किसको मैं कह रही हूं आपको, आप एक ये वाला ट्रायंगल ले लो, कौन सा, आप एक बार ये वाला ट्रायंगल कंसीडर कर लो ए बी पी। ये कितने डिग्री का एंगल है मेरे प्यारे बच्चों, ये नब्बे का हो गया। और एक तरफ मैंने आपको कहा कि भाई आप एक बार ये वाला ट्रायंगल भी कंसीडर कर लो, कौन सा, A B, A dash B dash और ये पी। ये लाइन आपको हल्की सी ऐसी दिखाई दे रही है, लेकिन अगर हम इसको सीधा बनाने की कोशिश करें तो ये कुछ ऐसी जाएगी। ठीक है, एक हमने कौन सी ले ली, एक हमने ले ली, एक हमने ये वाली लाइन। ठीक है, एक, एक हमने ये वाला ट्रायंगल कंसीडर किया इसके अंदर ए डैश बी डैश और पी। अगर इसमें आप सिमिलैरिटी देखोगे, ये वाला एंगल कितना है आपका थीटा, तो ये भी कितना हो जाएगा आपका थीटा, यानी कि पी पी तो आपका क्या हो गया, पी पी आपका ये थीटा हो गया। ठीक है भैया, इतनी बात समझ में आ गई। ये आपका क्या हो गया, ये आपका नब्बे है, तो ये भी आपका क्या है यहाँ से, ये भी आपका नब्बे ही है। और ये वाला ट्रायंगल भी क्या आ जाएगा आपका नाइन्टी माइनस थीटा, और ये भी क्या आ जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा।
यानी कि अगर मैं इसका कंपैरिजन करूं, इसमें सिमिलैरिटी देखूं, तो मैं इसके अंदर ये कह सकती हूँ भाई, इसके अंदर मैम क्या कह सकती है कि भाई ट्रायंगल आपका जो ए बी पी है वो किसके सिमिलर है, वो A dash B dash P के सिमिलर है, वो A dash B dash P के सिमिलर है। यानी कि यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये क्या आ जाएगा, अगर मैं वापस इसके पास चलूं, A dash B dash upon में ए बी, इनके रेशो को भी मैं क्या कह सकती हूँ, इनके रेशो को भी मैं बराबर कह सकती हूँ, और बी डैश पी अपॉन में ए पी और बी डैश पी अपॉन में ए पी। मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो भी आप एम के अंदर वैल्यू रखोगे वो विद साइन रखोगे, ठीक है। तो यहां से अगर आप ए डैश बी डैश को देखोगे तो वो बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस है, तो यहां पर आप इसकी वैल्यू क्या लेंगे, यहां पर आप इसकी वैल्यू नेगेटिव में लेंगे। और ये आप किसकी वैल्यू लिख रहे हैं, ये आप इमेज की हाइट लिख रहे हैं। ये आप क्या लिख रहे हैं, ये आप इमेज की हाइट लिख रहे हैं। ये बात क्लियर हो गई आपको। और अगर आप ए बी को लिखोगे, ये आपका क्या है, आपकी ऑब्जेक्ट की हाइट है, ये आपकी पॉजिटिव आएगी क्योंकि ये अबव द एक्सिस है, ठीक है। चलो अब अगर आप बी डैश पी की बात करोगे, ये आपका क्या हो गया, ये आपका वी हो गया, ये आपका वी हो गया, और ए पी आपका क्या हो गया, ए का है, ए पी आपका क्या हो गया, ये आपका यू हो गया। लेकिन ये दोनों किस में आएंगे, आपके नेगेटिव में आएंगे, क्योंकि आप ये जो दूरी मेजर कर रहे हो, ये जो डिस्टेंस को मेजर कर रहे हो, ये आप प्रिंसिपल है, ये आप, आपकी जो आपतित किरण है, आपकी जो इंसिडेंस, अ, रे है, उसके अपोजिट जा रहे हो, उसके विपरीत जा रहे हो। देखो आपकी जो, अ, इंसिडेंट रे है वो इस तरीके से जा रही है और आप मेजरमेंट यहां से कर रहे हो, ठीक है, इसके अपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि हम सारे मेजर जो भी हम डिस्टेंस मेजर करेंगे मिरर के अंदर वो पोल से करते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट से शुरू नहीं करेंगे, पोल से करेंगे। इसीलिए मैंने कहा कि आप यहां से उल्टी दिशा में जा रहे हो, विपरीत चल रहे हो। तो ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो गया, यहां से आपका H I by H O कितना आ गया, we by you. तो ये बात तो आपकी आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि मैम क्या कहना चाह रही है, ठीक है। ये मैंने आपको ये बताया है, minus V by by V by U आएगा, यहां से माइनस भी आ गया। ये आपका यहाँ पे ये DERIVATION प्रूफ हो गया कि भाई आपका जो magnification है वो सिर्फ ना ही एच आई अपॉन में एच ओ का रेशियो है, वो माइनस वी बाई यू भी हम लिख सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको इसके अंदर कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिसमें आप वैल्यू को देखकर ये बता सकते हो कि आपकी, आप इमेज के बारे में काफी कुछ बता सकते हैं। अगर मैं नॉर्मल भाषा में, आप नॉर्मल भाषा का अगर आपसे प्रयोग करूं तो इसमें पहला पॉइंट क्या है, अगर आपकी m की वैल्यू, सुनना मेरी बात, अगर आपके m की वैल्यू पॉजिटिव है, इस m को मैं कब कब पॉजिटिव बना सकती हूँ, पहले तो हमें ये वाला केस देखना है। मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया m is H I by H O। तो ये, ये पॉजिटिव कौन से केसेस में बनेंगे, या तो आपके ऑब्जेक्ट भी ऐसा रखा है और आपकी इमेज भी ऐसी बन रही है, या फिर दोनों आपका ऑब्जेक्ट ऐसा रखा है और आपकी इमेज भी कैसी बन रही है, ऐसी बन रही है, दोनों सेम सेंस में आ रहे हैं। जिस तरीके से आपने ऑब्जेक्ट रखा है उस तरीके से ही आपकी इमेज आ रही है, तो उस केस में आपका Magnification कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। और जब भी आपका Magnification कैसा है, पॉजिटिव है, तो इसका मतलब क्या है कि आपकी इमेज कैसी बनेगी, याद रखेंगे आप इसको, आपकी इमेज कैसी बनेगी, जो आपकी इमेज बन के आएगी वो कैसी होगी, वो आपकी इरेक्ट होगी। वो इमेज कैसी होगी आपकी, वो जो इमेज निकल कर आएगी वो इरेक्ट इमेज होगी, यानी कि वो आपकी इमेज मेरे प्यारे बच्चों वर्चुअल होगी। कैसी होगी, वर्चुअल होगी, इरेक्ट एंड वर्चुअल होगी। तो Magnification के पॉजिटिव साइन से आप क्या पता लग-, लगा सकते हो, इमेज का नेचर, कि इमेज का नेचर कैसा है। अच्छा, अगर ये फॉर एग्जांपल, अगर ये साइन पॉजिटिव ना होके अगर ये साइन नेगेटिव आ गया तो मैम, तो हम क्या करेंगे, नेगेटिव साइन, साइन आपका इसी केस में आ सकता है। आपका ऑब्जेक्ट ऐसे रखा है और आपकी इमेज ऐसे बन रही है, तो आपकी ये कैसी इमेज बन रही है, आपकी ये इमेज बन रही है इन्वर्टेड। कैसी इमेज बन रही है आपकी, ये इमे-, इमेज बन रही है इन्वर्टेड। और इन्वर्टेड इमेज कैसी होती है आपकी, इन्वर्टेड इमेज आपकी रियल होती है, यानी कि वास्तविक होती है। आ गई बात समझ में? चलो इसके अंदर मैं आपको एक पॉइंट और बता देती हूँ, एक दो पॉइंट्स और हैं। वो क्या, अगर आपके m की वैल्यू, बात को ध्यान से सुनना, यहाँ पे मैं साइन की नहीं, यहाँ पे मैं सिर्फ वैल्यू की बात कर रही हूँ। अगर आपके m की वैल्यू ग्रेटर देन 1 है, आपने देखा कि आपका m जो होता है वो H I by H O होता है, इस रेशो को ग्रेटर देन वन करने का क्या मतलब है? अगर आप खुद भी दिमाग लगाओगे, ये जो आपका रेशो है ग्रेटर देन वन कब बनेगा? जब आपकी हाइट ऑफ इमेज ग्रेटर होगी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से। अगर कुछ बच्चों को ये नहीं समझ पा रहे हैं तो वो एक बात ध्यान में रखेंगे, अगर Magnification की value, I am talking about only value, ठीक है, यहाँ पे आप किसी साइन को कंसीडर नहीं करेंगे। साइन से आपको सिर्फ क्या पता चलेगा? इमेज का नेचर पता चलेगा, लेकिन इमेज आपकी मैग्नीफाइड बनी है या फिर इमेज डिमिनिश्ड बनी है, ये आपको वैल्यू से पता चलेगा। अगर आप यहाँ पर m की वैल्यू को देखेंगे, अगर आप यहाँ पर m की वैल्यू को देखेंगे, अगर वो ग्रेटर देन वन है तो आपकी इमेज कैसी बनेगी? आपकी जो इमेज बनेगी मेरे प्यारे बच्चों वो मैग्नीफाइड बनेगी, ठीक है। अगर इन केस आपका जो m है वो लेस देन वन है, इस केस में आपकी जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी? वो ऑब्जेक्ट से छोटी बनेगी, यानी कि वो डिमिनिश्ड बनेगी। ये बात क्लियर हो गई। एक एग्जाम्पल भी दे देती हूँ आपको। लेट्स टेक, आपको मैंने एग्जाम्पल दिया माइनस टू का। यहाँ पे आपको माइनस का साइन क्या बता रहा है? माइनस का साइन, अगर मैं आपको वापस लेके चलूं, माइनस का साइन क्या बता रहा है कि इमेज इन्वर्टेड होगी और रियल होगी। माइनस का साइन क्या बता रहा है? इमेज कैसी है? इमेज आपकी इन्वर्टेड है एंड रियल है, ठीक है। क्लियर होगी इतनी सी बात। और ये टू, अगर मैं सिर्फ इस वैल्यू को देखूं, अगर मैं सिर्फ वैल्यू को देखूं, इस टू को देखूं, साइन नहीं लेना यहाँ पे, सिर्फ वैल्यू देखना है। तो यहाँ पे जब आप इस टू को देखोगे तो टू आपको क्या बता रहा है कि इमेज टू वन से ग्रेटर हो गया। तो यहाँ पर आपकी इमेज कैसी बनेगी? मैग्नीफाइड बनेगी, यानी कि ऑब्जेक्ट से लार्ज बनेगी। मैंने Magnification को लेके आपको सारी बातें बता दी हैं, सारे पॉइंट्स मैंने कवर अप करने की कोशिश करी। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसे ही फैक्ट और अच्छी अच्छी बातें फिजिक्स में जानने के लिए भाई मुझसे मिलते रहिए हमारे Examपुर बोर्ड एग्जाम चैनल पर फिजिक्स की क्लासेस में। बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय बच्चों, बाय बाय बच्चों, टेक केयर।